नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel GK tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे उत्तराखंड के 50 महत्वपूर्ण वन लाइनर्स की और साथ ही इनको एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ हम यहाँ पे देखेंगे। देखिए जो 50 क्वेश्चन होते हैं वो आपके जो उत्तराखंड की विभिन्न वन लाइनर बुक्स आती हैं वहाँ से मैं सेलेक्ट करके जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं उनको सेलेक्ट करके एक सेट बनाता हूँ 50 क्वेश्चन का, और इस सीरीज में हम उन क्वेश्चन को एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ कवर करते हैं। ये हमारा इस सीरीज का फोर्टीन्थ पार्ट है। अगर आपने अभी तक तेरह पार्ट्स को नहीं देखा है आप उनको प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। दूसरी बात, उत्तराखंड के एग्जाम के लिए जो आपके uttarakhand gk की तीन बेसिक बुक होती हैं, परीक्षावाणी, अजय रावत जी की बुक और राजेंद्र बलूनी जी की बुक, उन तीनों बुक्स के जो नोट्स हैं वो आपको कवर करने हैं और आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, आप उनको देख सकते हैं। उसके बाद ही आप वन लाइनर्स को ज़्यादा फोकस करें। वन लाइनर्स से आपका फ़ायदा ये होगा कि आपका उत्तराखंड का रैंडम रिवीजन यहाँ पे हो जाएगा और जो विभिन्न वनलाइनर बुक्स आती हैं उनके क्वेश्चन भी आपके कवर हो जाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है आज का, मसूरी स्थित ज्वालाजी मंदिर किस पहाड़ी पर स्थित है? तो देखिए जो ज्वालाजी मंदिर है कहाँ है आपका? मसूरी में है और ये आपका विनोग पहाड़ी पर स्थित है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे। दूसरा प्रश्न है, हाथी पर्वत कहाँ स्थित है? हाथी पर्वत हाल ही में पेपर में पूछा गया है और हाथी पर्वत आपके चमोली जनपद में स्थित है। इसकी कुल ऊंचाई की बात करूं तो लगभग सड़सठ सत्ताईस मीटर इसकी कुल ऊंचाई है। तीसरा प्रश्न है, राज्य में सर्वप्रथम गंधक की खोज कब और कहां हुई थी? तो उत्तराखंड के अंदर सबसे पहले जो गंधक की खोज की गई वो आपके उन्नीस सौ सत्तावन में रूपगंगा घाटी, रूपगंगा घाटी आपके चमोली जनपद में है और यहीं से सबसे पहले गंधक की जो खोज थी वो की गई थी। ठीक है, तो ये आपका सही उत्तर है। चौथा प्रश्न है, गौचर किस नदी के तट पर बसा हुआ है? तो देखिए जो आपका गौचर है ये आपके अलकनंदा नदी के तट पर बसा हुआ है। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके नदी तट भी पूछे जाते हैं, ये आपको ध्यान रखना है, गौचर। चौथा प्रश्न है आपका आज का पांचवां प्रश्न, केम्प्टी फॉल को पर्यटक स्थल बनाने का श्रेय किसे दिया जाता है? तो देखिए जो केम्प्टी फॉल है आपका, केम्प्टी फॉल मसूरी में है। ठीक है, और अगर जनपद पूछेगा तो जनपद ये आपके टिहरी गढ़वाल में है। ठीक है, ये बात आपको याद रखनी है। जगह पूछेगा पर्टिकुलर तो मसूरी है, लेकिन मसूरी का कौन सा वाला हिस्सा जो टिहरी में आता है। ठीक है, इसको पर्यटक स्थल बनाने के रूप में जो श्रेय जाता है वो जॉन मैकेनिन को जाता है। तो ये आपका सही आंसर है। जॉन मैकेनिन को लेकर के आपका एक और प्रश्न बनता है, उत्तराखंड से जो पहला समाचार पत्र प्रकाशित हुआ था द हिल्स, ठीक है, वो आपका मसूरी से ही निकला था और इसको जॉन मैकेनिन ने ही निकाला था अठारह सौ बयालीस में। ठीक है, अगला प्रश्न है, जौराई फूलों की घाटी कहाँ स्थित है? जौराई फूलों की घाटी आपके टिहरी गढ़वाल में स्थित है। अगर आपको जौराई फूलों की घाटी पूछे तो भी टिहरी गढ़वाल, और अगर आपको जौराई बुग्याल पूछे तो बुग्याल भी आप कहाँ टिक करेंगे? टिहरी गढ़वाल पे ही टिक करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट है, किस वर्ष स्वामी मनमंथन ने टिहरी के अंजनी सेन में भुवनेश्वरी महिला आश्रम की स्थापना करवाई थी? भुवनेश्वरी महिला आश्रम कहाँ है? टिहरी के अंजनी सेन में स्थित है। इसकी स्थापना किसने करवाई? स्वामी मनमंथन ने। कब करवाई? 1977 में इन्होंने इस आश्रम की यहाँ पे स्थापना करवाई थी। ठीक है, ये पॉइंट आपको याद रखना है। इसके अलावा टिहरी के अंदर जो आपका चंद्रबदनी मंदिर है, चंद्रबदनी मंदिर में पहले पशु बलि होती थी, तो उस पशु बलि को रुकवाने का जो काम किया था वो भी स्वामी मनमंथन के द्वारा ही किया गया था। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। चंद्रबदनी मंदिर की अगर मैं बात करूं, चंद्रबदनी मंदिर आपके टिहरी गढ़वाल में चंद्रकूट पर्वत है उसके ऊपर स्थित है। ये क्वेश्चन पूछा गया है कि चंद्रबदनी मंदिर कौन से पर्वत पर है, तो यह आपके चंद्रकूट पर्वत पर स्थित है। साथ ही इसी मंदिर को, जो आपका चंद्रबदनी मंदिर है, इस मंदिर को स्कंद पुराण में क्या कहा गया है यह भी पूछा जाता है। तो स्कंद पुराण में इस मंदिर को भुवनेश्वरी पीठ कहा गया है। ठीक है, चलिए आप इन सभी को आप नोट डाउन करते हुए चलें। जो एक्स्ट्रा क्वेश्चन होते हैं इससे आपको एग्जाम के अंदर ज़रूर फायदा मिलेगा। वन लाइनर से आपको तभी फायदा होगा अगर आप साथ में एक्स्ट्रा जो इसके फैक्ट हैं उनको नोट डाउन करते हुए चलें, तभी आपको इसका ज़्यादा लाभ मिलेगा। नेक्स्ट है, गढ़वाल हितकारिणी सभा की स्थापना किसने और कब की थी? तो देखिए, गढ़वाल हितकारिणी सभा, इसकी स्थापना तारादत्त गैरोला के द्वारा की गई और कब की गई? 1901 में तारादत्त गैरोला ने गढ़वाल हितकारिणी सभा की स्थापना करी थी। ठीक है, नेक्स्ट है, दुष्चक्र में सृष्टा किसकी रचना है? तो देखिए, दुष्चक्र में सृष्टा ये रचना है वीरेन डंगवाल की। इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है। इंपॉर्टेंट क्यों है? देखिए, इसी रचना के लिए सन 2004 में वीरेन डंगवाल को साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था। ठीक है, हाल ही में आपने देखा होगा पेपर में पूछा गया था कि जो हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं उनको किस रचना के लिए दिया गया, आपको आने वाले समय में इनका भी पूछा जा सकता है। ठीक है, वीरेन डंगवाल को दुष्चक्र में सृष्टा के लिए 2004 में साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया और ये जो रचना है इनकी ये 2002 में आई थी। ठीक है, 2002 में आई, 2004 में इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया। अगर मैं वीरेन डंगवाल की बात करूं तो इनका जन्म होता है आपके टिहरी में। जनपद कौन सा है इनका? टिहरी गढ़वाल इनका जनपद है। 1947 में इनका जन्म होता है और इनकी कुछ प्रमुख रचनाएं हैं जो आपको याद करनी है। जैसे इसी दुनिया में किसकी रचना है? वीरेन डंगवाल की। कवि ने कहा, कवि ने कहा, ये भी किसकी रचना है? कवि ने कहा, तो ये भी आपके वीरेन डंगवाल की रचना है। इसके अलावा शाही ताल, शाही ताल भी आपके वीरेन डंगवाल की रचना है। ये सभी फैक्ट आपको यहाँ पे याद करने हैं।
नेक्स्ट है, महिलाओं की संपत्ति अधिकार से संबंधित प्रथा कौन सी है? तो सही यहाँ पे जो आपका आंसर है वो है जुआड़ प्रथा। आपको सीधा पूछेगा महिलाओं के संपत्ति पर अधिकार से संबंधित कौन सी प्रथा है, यह है जुआड़ प्रथा। यह प्रथा बोक्सा जनजाति में प्रचलित है। ठीक है, तो ये आपको जनजाति भी ध्यान रखनी है। सीधा ऐसे ही पूछ ले पूछ लेगा कि जुआड़ प्रथा कौन सी जनजाति में है, तो बोक्सा जनजाति में प्रचलित है। नेक्स्ट है, किसके द्वारा दी गई पंवार शासकों की सूची को अल्मोड़ा सूची कहा जाता है? तो देखिए अल्मोड़ा सूची किसकी सूची को कहते हैं, ये कहते हैं एटकिंसन की सूची को। ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, एटकिंसन ने जो अपनी सूची दी है पंवार वंश के राजाओं की, आप जानते हैं पूरे पंवार वंश में 60 राजाओं ने शासन किया था। तो वो जो सूची दी है राजाओं के नाम की एटकिंसन के द्वारा, उसको अल्मोड़ा सूची कहा जाता है। अब यहां से आपका एक और प्रश्न बनता है, क्वेश्चन बनता है कि किसके द्वारा दी गई सूची को सबसे ज़्यादा मान्य उसको माना जाता है, यानी कि मान्यता प्राप्त है, वो सबसे ज़्यादा जो मानी जाती है वो किसकी सूची मानी जाती है? सही आंसर होगा विकेट की सूची। देखिए विकेट ने भी एक सूची दी है परमार शासकों की, पंवार शासकों की, और उसी को सबसे ज़्यादा मान्यता यहाँ पे मानी जाती है उसकी। ठीक है, तो क्वेश्चन ध्यान रखना, अल्मोड़ा सूची कहते हैं एटकिंसन की सूची को, लेकिन सबसे ज़्यादा जो मान्य सूची है वो विकेट की सूची है। और जो विकेट की सूची है वो सुदर्शन शाह का जो ग्रंथ है सभासार, उसके ऊपर या उससे मिलती जुलती वो सूची है। ठीक है, पूरे पंवार वंश के 60 राजाओं के बारे में हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। आप प्लेलिस्ट में जाके उत्तराखंड टॉपिक वाइज सीरीज या उत्तराखंड रिवीजन सीरीज से उस पूरे टॉपिक को कवर कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुराणों में किस ताल को इंद्र सरोवर कहा गया है? पुराणों में इंद्र सरोवर कहा गया है देवरिया ताल को। देवरिया ताल आपके ऊखी मठ में है और इसी ताल को पुराणों में इंद्र सरोवर कहा गया है। कार्तिक स्वामी मंदिर किस जनपद में स्थित है? देखिए कार्तिक स्वामी मंदिर ये आपके रुद्रप्रयाग जनपद में स्थित है, ये आपका सही आंसर है। रुद्रप्रयाग में एक पर्वत है क्रांच पर्वत, ठीक है, तो क्रांच पर्वत के ऊपर ये मंदिर आपका स्थित है, कार्तिक स्वामी मंदिर। आपको पेपर में ऐसा भी पूछा जा सकता है क्रांच पर्वत शिखर कहाँ है, ये रुद्रप्रयाग में है। क्यों प्रसिद्ध है? क्योंकि उसके ऊपर एक प्रसिद्ध मंदिर है कार्तिक स्वामी मंदिर, ठीक है। नेक्स्ट है दुग्धताल कहाँ स्थित है? यह क्वेश्चन पूछा जा चुका है एग्जाम के अंदर और यह आपके पौड़ी गढ़वाल में स्थित है, ठीक है, दुग्धताल। भारतीय ज्योतिष अनुसंधान ने किसे अभिनव वराह मिहिर की उपाधि दी थी? तो देखिए अभिनव वराह मिहिर की उपाधि मुकुंदराम बर्थवाल को दी गई, किसके द्वारा? भारतीय ज्योतिष अनुसंधान संस्थान के द्वारा। और मुकुंदराम बर्थवाल का जो उपनाम है वो है देवज्ञ। तो ये क्वेश्चन भी आपको बन सकता है कि निम्न में से किसे देवज्ञ उपनाम के नाम से जाना जाता है, तो वो है आपके मुकुंदराम बर्थवाल। मुकुंदराम बर्थवाल के अगर मैं जिले की बात करूं तो ये आपके पौड़ी से संबंधित हैं। जन्म इनका अठारह सौ सत्तासी में हुआ था।
नेक्स्ट है, माधो सिंह भंडारी से संबंधित मलेथा गांव किस जिले में स्थित है? आपने पढ़ा होगा मलेथा की गूल का निर्माण किसने करवाया था, किसने किया था? माधो सिंह भंडारी ने। तो ये जो मलेथा गांव है ये है कौन से जिले में पूछा जा सकता है, तो ये आपके पौड़ी जिले में श्रीनगर के निकट में स्थित है, ठीक है, मलेथा गांव। अगला प्रश्न है, किस वर्ष गढ़वाल विश्वविद्यालय का नाम हेमवती नंदन बहुगुणा के नाम पर रखा गया? तो गढ़वाल विश्वविद्यालय को लेकर भी लगातार प्रश्न पूछे जाते रहे हैं। गढ़वाल विश्वविद्यालय का नाम हेमवती नंदन बहुगुणा के नाम पर अप्रैल 1989 में रखा गया था। देखिए, गढ़वाल विश्वविद्यालय की स्थापना होती है 1973 में। 1989 में इसका नाम एचएनबी के नाम पर रख दिया जाता है, ठीक है, और 15 जनवरी 2009 को इसको केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा भी दे दिया जाता है। कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स हैं जो आपको याद रखनी है, ठीक है। अगला प्रश्न है, राजाजी वन्यजीव विहार की स्थापना कब की गई? तो देखिए क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना, राजाजी राष्ट्रीय उद्यान नहीं पूछा जा रहा, राजाजी वन्यजीव विहार यहाँ पे पूछा जा रहा है। राजाजी वन्यजीव विहार की स्थापना 1948 में की गई। इसके अलावा दो और वन्यजीव विहार हैं जो आपको पढ़ने हैं। एक है आपका मोतीचूर वन्यजीव विहार, इसकी स्थापना हुई 1935 में। दूसरा था आपका चीला वाला चीला वन्यजीव विहार, इसकी स्थापना 1977 में की गई। और इन तीनों को मिलाकर 1983 में राजाजी राष्ट्रीय उद्यान बनाया गया, ठीक है। तो तीनों चीजें आपको याद रखनी है। राजाजी वाले की स्थापना 48, मोतीचूर 1935, इसके अलावा जो चीला वन्यजीव है उसकी स्थापना 1977 और इन तीनों को मिलाकर 1983 में राष्ट्रीय उद्यान बनाया गया, राजाजी राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। अगला है दिव्य सरोवर कहाँ स्थित है? तो दिव्य सरोवर आपके हरिद्वार में स्थित है। आईआईटी रुड़की में भूकंप इंजीनियरिंग विभाग की स्थापना कब की गई? तो देखिए आईआईटी रुड़की में जो अलग से विभाग बनाया गया भूकंप इंजीनियरिंग विभाग, इसकी स्थापना 1960 में की गई। साल आपको याद रखना है, ठीक है। आजकल जो आयोग है, पहले भी मैंने आपको कहा था फैक्ट बेस पे क्वेश्चन ज़्यादा पूछता है, आपको डेट या ईयर्स वो ज़्यादा पूछता है, ठीक है। तो साल आपको याद रखना है और यही आपको ज़्यादातर पूछे जाते हैं। अगला है इलाचंद्र जोशी ने कौन सी हस्तलिखित पत्रिका निकाली थी? देखिए इलाचंद्र जोशी ये आपके उत्तराखंड से ही संबंधित हैं। 1902 में अल्मोड़ा में इनका जन्म हुआ था, ठीक है। कहाँ पे इनका जन्म हुआ? अल्मोड़ा के अंदर। और ये एक मनोवैज्ञानिक साहित्यकार हैं। ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है। अब यहाँ पे प्रश्न पे आते हैं, इन्होंने एक हस्तलिखित पत्रिका निकाली, उस किताब का नाम क्या है, उस पत्रिका का नाम क्या था? तो सही आंसर है यहाँ पे सुधाकर। देखिए जब इलाचंद्र जोशी सातवीं आठवीं कक्षा में पढ़ते थे, छोटी कक्षा में पढ़ते थे, तो उस समय इन्होंने हाथ से लिखी हुई पत्रिका निकालना शुरू करा। उस पत्रिका का नाम था सुधाकर। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इसके अलावा इलाचंद्र जोशी की कुछ रचनाएं हैं जो लगातार पेपर में पूछी जाती हैं। सबसे इंपॉर्टेंट है इनकी रचना जहाज का पंछी। ये पेपर में पूछा गया है कि जहाज का पंछी किसकी रचना है, तो ये आपके इलाचंद्र जोशी की रचना है।
इसके अलावा प्रेत और छाया, पर्दे की रानी, सुबह के भूले, सन्यासी, ये सब किसकी रचनाएं हैं? इलाचंद्र जोशी की रचनाएं हैं, ठीक है। इनका जनपद कौन सा है? अल्मोड़ा जनपद है। 1902 में जिनका जन्म हुआ था, ठीक है। अगला प्रश्न है, नैनीताल को किस वर्ष हिल स्टेशन का दर्जा दिया गया? देखिए, पौड़ी को हिल स्टेशन का दर्जा उन्नीस सौ बयानवे में दिया गया, नैनीताल को हिल स्टेशन उन्नीस सौ छियानवे में घोषित किया गया। कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान के चारों तरफ 500 मीटर तक के क्षेत्र को साइलेंस जोन कब घोषित किया गया? ये क्वेश्चन हमने कुछ दिन पहले भी देखा था, लेकिन कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो आपको एक बार देखने पे याद नहीं होते, तो आपको उनका क्विक रिवीजन करता रहना है, बार-बार उनको पढ़ते रहना है, ठीक है। यहाँ पे ये रिपीट हुआ है। कॉर्बेट नेशनल पार्क जो है इसके चारों ओर के 500 मीटर तक के क्षेत्र को साइलेंस जोन 2012 में घोषित किया गया था, ठीक है, अप्रैल 2012 में। अगला प्रश्न है, हल्द्वानी में नहरें बनाने का कार्य किस कमिश्नर ने किया था? देखिए, हल्द्वानी के अंदर जो नहरें बनाने का कार्य किया यह हेनरी रैमजे के द्वारा किया गया, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अब यहां से आपके कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं उनको देखते हैं। आपको प्रश्न बनेगा, आधुनिक हल्द्वानी का निर्माण किसने करवाया? तो आधुनिक हल्द्वानी का जो निर्माण है ये माना जाता है कि विलियम ट्रेल के द्वारा करवाया गया, और इसको जो ये हल्द्वानी नाम दिया गया है यह भी ट्रेल के द्वारा ही दिया गया है, ठीक है। ट्रेल ने 1834 में इसका निर्माण यहाँ पे करवाया था, ठीक है, आधुनिक हल्द्वानी का निर्माण। इसके अलावा विलियम ट्रेल ने अपने रहने के लिए हल्द्वानी में एक बंगला भी बनाया था। उस बंगले का नाम आपको पूछा जा सकता है, उसका आंसर है आपका खाम का बंगला। आपको पूछेगा हल्द्वानी स्थित खाम का बंगला किस कमिश्नर से संबंधित है, तो ये विलियम ट्रेल से संबंधित है, ठीक है। हल्द्वानी के प्राचीन नाम की अगर मैं बात करूं तो ये भी पूछा जा सकता है, हल्द्वानी का प्राचीन नाम है बमोरी, ठीक है। चलिए, ये सभी क्वेश्चन आप लिखते हुए जरूर चलें, आपको फायदा होगा। भीमताल में तितलियों का संग्रहालय किसने स्थापित किया था? देखिए, तितलियों का संग्रहालय आपके नैनीताल के भीमताल में स्थित है और इसको यहाँ पे स्थापित करवाया फ्रेडरिक स्मेटा ने। कब करवाया था, अब डेट भी पूछ सकता है, साल पूछ सकता है। तो फ्रेडरिक स्मेटा ने यहाँ पे अठारह सौ सत्तासी में तितलियों का संग्रहालय स्थापित करवाया था। बाज बहादुर चंद के ताम्रलेख में सोर को क्या कहा गया है? तो देखिए, जो बाज बहादुर चंद है, जो इसके ताम्रलेख मिले हैं उसमें सोर को वाल्दिया का प्रदेश कहा गया है। सोर किसका प्राचीन नाम है? तो पिथौरागढ़ जो है आज का, पिथौरागढ़ का प्राचीन नाम था सौर, और बाज बहादुर चंद के ताम्रलेखों में पिथौरागढ़ को यानी कि सौर को वाल्दिया का प्रदेश कहा गया है, ठीक है।
नेक्स्ट है गरुड़ प्रपात कहाँ स्थित है? देखिए गरुड़ प्रपात जो है ये आपका पिथौरागढ़ जनपद में स्थित है, ये आपको ध्यान रखना है। लेकिन अगर आपको पूछा गया होता गरुड़ चट्टी प्रपात कहाँ है, गरुड़ चट्टी, तो गरुड़ चट्टी प्रपात आपके पौड़ी जिले में स्थित है। दोनों आपको ध्यान रखने हैं। सिंपल गरुड़ प्रपात पूछेगा पिथौरागढ़, गरुड़ चट्टी प्रपात पौड़ी गढ़वाल में। और इसके अलावा जो हाल ही में क्वेश्चन पूछा गया था आयोग के द्वारा गरुड़ शिला, तो गरुड़ शिला पूछेगा तो वो आपके चमोली जनपद में बद्रीनाथ के निकट स्थित है। ठीक है, तो तीनों चीजें आपको याद रखनी है। ट्रेल द्वारा ट्रेल पास दर्रे की खोज कब की गई? तो देखिए जो ट्रेल पास दर्रा है, ट्रेल दर्रा है जो, इसकी खोज विलियम ट्रेल ने करवाई करी थी 1830 में। ठीक है, तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है कि जो ट्रेल पास है, ट्रेल पास दर्रा, इसकी खोज विलियम ट्रेल के द्वारा 1830 में की गई, इसीलिए इसका नाम विलियम ट्रेल के नाम पर रखा गया। ये जो आपका ट्रेल दर्रा है, ट्रेल पास दर्रा, ये किस किस को जोड़ता है? तो ये आपके बागेश्वर को पिथौरागढ़ से जोड़ता है। ठीक है, बागेश्वर और पिथौरागढ़ को कौन सा दर्रा जोड़ता है? आपका ट्रेल पास दर्रा जोड़ता है। एक और चीज आपको ध्यान रखनी है कि जब ट्रेल ने इस दर्रे की खोज करी 1830 में, तो उस खोज में ट्रेल का सहयोग किसने किया था, क्वेश्चन बन सकता है। तो एक स्थानीय नागरिक था मलक सिंह बूढ़ा। ठीक है, तो मलक सिंह बूढ़ा के द्वारा ट्रेल की मदद की गई इस खोज को करने में। बागेश्वर और चमोली को कौन सा दर्रा जोड़ता है? देखिए जो आपका ये सुंदर डूंगा दर्रा है, ये आपका अगर जनपद पूछेगा कौन से जनपद में है, तो आप बताएंगे बागेश्वर में है। और ये किन किन को जोड़ता है? तो ये बागेश्वर को चमोली से जोड़ता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, कालू सिंह मेहरा को गुप्त संगठन चलाने के लिए किसने आमंत्रित किया था? देखिए पहले भी हम कई बार इसको कवर कर चुके हैं और कालू मेहरा को लेकर के प्रश्न लगातार पूछे जाते हैं। हाल ही में आयोग ने पूछ भी लिया कि इन्होंने संगठन कौन सा बनवाया था, बनाया था। ठीक है, तो इन्होंने एक संगठन बनाया था, गुप्त संगठन क्रांतिवीर। ठीक है, क्रांतिवीर नामक संगठन। कालू मेहरा को उत्तराखंड का प्रथम स्वतंत्रता सेनानी माना जाता है और इन्होंने इनको ये जो संगठन था ये बनाने के लिए आमंत्रित किया था वाजिद अली शाह ने। वाजिद अली शाह इनके मित्र थे और इन्हीं के कहने पर इन्होंने यहाँ पे क्रांतिकारी गतिविधियों को शुरू किया था। वाजिद अली शाह कौन थे? तो ये आपके अवध के नवाब थे। ठीक है, तराई जिले का गठन कब किया गया? तो देखिए तराई जिले की स्थापना आपके 1842 में की गई, ये आपको ध्यान रखने हैं। ठीक है, पूछा जा सकता है तराई जिला कब बना, 1842 में। अगला है महाभारत के वन पर्व में केदारनाथ को क्या कहा गया है? तो महाभारत के वन पर्व में केदारनाथ को भृंगतुंग कहा गया है। क्वेश्चन पूछा जाता है कि भृंगतुंग किसका अन्य नाम है? तो ये आपके केदारनाथ का अन्य नाम है। और कहाँ पे मिला है ये नाम केदारनाथ को? ये ये मिला है महाभारत के वन पर्व में। अगला है उत्तराखंड की पहली कृत्रिम झील कहाँ बनाई गई थी? तो देखिए जो उत्तराखंड की पहली कृत्रिम झील है यानी कि आर्टिफिशियल लेक है, वो आपके बागेश्वर के बैजनाथ में बनाई गई थी। ठीक है, अटल खाद्यान्न योजना की शुरुआत कब की गई? तो देखिए, जो अटल खाद्यान्न योजना है इसकी शुरुआत 11 फरवरी 2011 में की गई। और अटल आवास योजना अगर पूछेगा तो अटल आवास योजना आपके 2009 में आई थी। नरेंद्र सिंह नेगी के जीवन पर रचित पुस्तक का नाम क्या है? तो नरेंद्र सिंह नेगी के जीवन के ऊपर एक किताब लिखी गई है जिस किताब का नाम है अक्षत। ये आपको ध्यान रखना है। मिनी जिम कॉर्बेट के नाम से किसे जाना जाता है? तो राज्य में मिनी जिम कॉर्बेट ये कहा जाता है नैनीताल के निवासी ठाकुर दत्त जोशी को। ठीक है, Thakur Dutt Joshi mini Jim Corbett के नाम से जाने जाते हैं। इनका संबंध कौन से जिले से है? तो ये आपके नैनीताल के निवासी हैं। अगला प्रश्न है, जागेश्वर में मार्तोला आश्रम। देखिए, कहीं पर इसे मिर्तोला आश्रम भी लिखा गया है तो आप कंफ्यूज मत करना, दोनों एक ही चीज है। ठीक है, मार्तोला या मिर्तोला। तो जागेश्वर में मार्तोला आश्रम की स्थापना किसने करी? सही आंसर है माधव आशीष के द्वारा जागेश्वर में एक आश्रम बनाया गया जिसका नाम है मार्तोला आश्रम। ठीक है, जनपद कौन सा आप जानते हैं, जागेश्वर आपके अल्मोड़ा में आता है, जटागंगा नदी के तट पर स्थित है। माधव आशीष की अगर मैं बात करूं तो इनका जन्म 1920 में इंग्लैंड में इनका जन्म होता है और इनको अंग्रेज संत भी कहा जाता है। ठीक है, सोमचंद द्वारा नियुक्त चार किलेदार जिनको चाराल कहा जाता था मूलतः कहाँ के थे? आप जानते हैं जब हमने पूरा चंदवंश पढ़ा, चंदवंश के आप जानते हैं पूरे बासठ राजा हुए और सभी बासठ राजाओं के बारे में हमने जानकारी प्राप्त करी थी जो हमारी चंदवंश वाली वीडियो थी। ठीक है, पूरी मास्टर वीडियो थी। तो वहां पे हमने पढ़ा कि सोमचंद ने चार किलेदारों, कौन कौन से थे? कार्की, बोरा, तड़ागी और चौधरी, चार किलेदार नियुक्त किए। उन किलेदारों को चाराल कहा जाता था। ये मूलतः कहाँ के थे? तो ये आपके नेपाल के थे। ठीक है, तो ये आपका सही आंसर है। चंद काल में अनाज के रूप में देय कर क्या था? तो देखिए, चंद शासन काल में जो टैक्स दिया जाता था नगद के रूप में उसको कहा जाता था सिरती। ठीक है, और जो अनाज के रूप में दिया जाता था उसे बैकर कहा जाता था। सिरती पेपर में पूछा जा चुका है, लगातार पूछा जाता है, अगली बार आपको ये वाला भी देखने को मिल सकता है। ठीक है, सोनी भिलंग कहाँ स्थित है? तो देखिए, सोनी भिलंग या भिलंग घाटी ये आपके टिहरी गढ़वाल में स्थित है। आप जानते हैं जो पंवार वंशीय राजा था सोनपाल, वो अपनी राजधानी वहां से चांदपुर गढ़ से हटाकर कहाँ लेकर गया था? सोनी भिलंग में लेकर गया था। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आपको ध्यान रखना है, सोनी भिलंग वर्तमान में कहाँ है? तो ये आपके टिहरी गढ़वाल में स्थित है। दुगड्डा में स्टोवेल प्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो देखिए, दुगड्डा में स्टोवेल प्रेस की स्थापना 1912-13 में की गई थी। बिरादरी पंचायत किस जनजाति में प्रचलित है? तो देखिए, बिरादरी पंचायत जो है ये आपके बोक्सा जनजाति में प्रचलित है। यहाँ पे जो ये बिरादरी पंचायत है इसमें आपके टोटल पांच सदस्य होते हैं। ये सभी सदस्य जो होते हैं ये वंशानुगत होते हैं। ठीक है, वंशानुगत ये सदस्य होते हैं और इन पांचों में जो सबसे बड़ा अधिकारी होता है उसे तखत कहते हैं। तो ये क्वेश्चन भी आपको ध्यान रखना है, कितने सदस्य होते हैं बिरादरी पंचायत में? पांच होते हैं। सबसे बड़ा अधिकारी कौन होता है? तखत होता है।
बोक्सा के अलावा अगर पूछा जाए कि बिरादरी पंचायत कौन सी जनजाति में है तो ये आपके थारुओं में भी देखने को मिलती है। अगला है उत्तराखंड के, उत्तराखंड ने किस शासन को स्वर्ण युग के रूप में जाना जाता है? इसको में कर देना। उत्तराखंड में किस शासन को स्वर्ण युग के नाम से जाना जाता है या उस रूप में इसको जाना जाता है? सही आंसर है कत्यूरी शासन को। देखिए उत्तराखंड में जब कत्यूरी शासन स्थापित था तो उस काल को उत्तराखंड का स्वर्ण युग माना जाता है। ठीक है, उत्तराखंड पुलिस एवरेस्ट फतह करने वाली देश की कौन सी पुलिस बनी? सही आंसर है पहली पुलिस। उत्तराखंड पुलिस पूरे भारत की पहली पुलिस है जिसने माउंट एवरेस्ट को फतह किया है। आस्कोट आंदोलन कब हुआ था? तो देखिए आस्कोट आंदोलन आस्कोट के अंदर जो राजशाही थी उसके खिलाफ होता है 1924 में, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, आस्कोट आंदोलन राजशाही के खिलाफ हुआ और कब हुआ? 1924 में। कोटद्वार रेलवे स्टेशन कब बना था? देखिए कोटद्वार रेलवे स्टेशन पौड़ी का एकमात्र रेलवे स्टेशन है और इसको 1890 में यहाँ पे बनाया गया था। ठीक है, एक और क्वेश्चन बनता है, कोटद्वार को नजीबाबाद के साथ कब जोड़ा गया? तो ये जोड़ा गया अठारह सौ सत्तानवे में। अगला है आपका कैराना पहाड़ी कहाँ स्थित है? कैराना पहाड़ी आपके देहरादून के चकराता में स्थित है। चकराता को कई बार हम पढ़ चुके हैं कि चकराता को पहाड़ों का राजा कहा जाता है। ठीक है, और यहीं पर पहाड़ी है कैराना पहाड़ी। टिहरी जलाशय का क्षेत्रफल कितना है? तो देखिए जो टिहरी बांध है, टिहरी बांध का जो जलाशय है उसका क्षेत्रफल यहाँ पे पूछा जा रहा है। ठीक है, टिहरी बांध जलाशय का क्षेत्रफल ये आपका 42 वर्ग किलोमीटर है। और ये जो पूरा आपका जलाशय है इसका नाम क्या है? तो इसको स्वामी रामतीर्थ सागर कहा जाता है, ये इसका आधिकारिक नाम है। लेकिन अगर मैं लोकल नाम की बात करूं, स्थानीय नाम की बात करूं, तो इस जलाशय को सुमन सागर कहा जाता है। दोनों नाम आपको याद करने हैं, आधिकारिक नाम और स्थानीय नाम। परियों का देश किस पर्वत का उपनाम है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हाल ही में किसी एग्जाम में ये पूछा गया था। तो किस पर्वत को यहाँ पे परियों, परियों का देश कहा जाता है? सही आंसर है खेंट पर्वत। खेंट पर्वत आपके टिहरी में है और इसे परियों के देश के नाम से भी जाना जाता है। और आज का अंतिम प्रश्न है, कौशिक समिति ने उत्तराखंड को कितने मंडल में विभाजित करने की सिफारिश करी थी? देखिए जब कौशिक समिति का गठन किया गया तो इसने यह सिफारिश करी कि उत्तराखंड के अंदर तीन मंडल बनाए जाने चाहिए। कौन-कौन से मंडल? एक मंडल आपका कुमाऊं मंडल, एक मंडल आपका गढ़वाल मंडल और तीसरा मंडल इन्होंने तराई मंडल बनाने की सिफारिश भी यहाँ पे करी थी। ठीक है, तराई मंडल, गढ़वाल मंडल, कुमाऊं मंडल, तीन मंडलों में विभाजित करने की सिफारिश किसने करी थी? यह आपके कौशिक समिति ने करी थी। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे उत्तराखंड जो हमारी विभिन्न वनलाइनर बुक्स हैं उनके नोट्स हम यहाँ पे कवर कर रहे हैं। बहुत जल्दी अभी तो हम रैंडम रिवीजन यहाँ पे कर रहे हैं, 50-50 क्वेश्चन का मैं सेट लेकर आता हूँ। सभी क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट होते हैं, साथ ही मैं कोशिश करता हूं कि सभी के आंसर, क्योंकि आप जानते हैं जो आपकी विभिन्न वनलाइनर बुक्स हैं काफ़ी सारी गलतियां भी उनमें हैं, हालांकि ज़्यादा गलतियां नहीं हैं लेकिन गलतियां हैं कुछ क्वेश्चन में, तो मैं कोशिश करता हूं उनको कवर अप करने की। फिर भी अगर किसी क्वेश्चन में अगर आपको डाउट है आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। साथ ही अभी हम यहाँ पे 50 क्वेश्चन का सेट कर रहे हैं, जल्दी ही जो आपकी अदर वन लाइनर्स की बुक्स हैं इनकी मास्टर वीडियोज़ आएंगी, ताकि आपका जो पूरा जो आपके डिफिकल्ट क्वेश्चन होते हैं, थोड़े जो अलग क्वेश्चन होते हैं, क्योंकि इस सीरीज़ में आपको कुछ बेसिक क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, कुछ नए क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और कुछ यूनिक क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो एक मास्टर वीडियो में लेके आऊँगा ताकि आपके जो पूरे अलग क्वेश्चन हैं, थोड़े नए क्वेश्चन हैं, वो आपको एक जगह पर मिल सकें। अदरवाइज आप अपने बेसिक को कवर करते रहें। मैंने शुरुआत में भी आपको कहा उत्तराखंड के लिए, UKSSSC के लिए, उत्तराखंड के लिए जो आपकी बेसिक तीन बुक हैं, परीक्षावाणी, अजय रावत और बलूदी जी के बुक, इनके नोट्स हम कवर कर चुके हैं। आप प्लेलिस्ट में जाके पूरी लिस्ट को वहां पे देख सकते हैं। इसके अलावा उत्तराखंड जिला वाइज अध्ययन आप कर सकते हैं, उसके लिए भी आपको प्लेलिस्ट में आपको वीडियोस मिल जाएंगी। तो अपना बेसिक कवर करते रहें, आपको कुछ ज़्यादा अलग पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। हमारी वीडियोज़ में आपको सारी जो इंपॉर्टेंट बुक्स हैं उनकी आपको प्लेलिस्ट मिल जाएंगी। इसके अलावा अगर आप उत्तराखंड क्विक रिवीजन की सीरीज़ को भी करते हैं तो आपको फ़ायदा वहां से हो जाएगा। तो ज़्यादा आपको चीज़ें पढ़ने की ज़रूरत है नहीं, जो आपकी बेसिक बुक है उनको कवर करते रहिए और कोशिश कीजिए कुछ वन लाइनर्स को भी आप डेली कवर करें ताकि जो कुछ आपके नए फैक्ट हैं, पुराने फैक्ट हैं, वो आपको रिकॉल हो सके। उम्मीद करता हूं आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है, वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और साथ ही आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you friends.